पातियों, आज का दीन एक और वज़र से बहुत विशेस हैं। आज करनाश्ट्रका के लोक प्रिय जननेता बी एस एदुरप्पा जी का जन्मदीन है। मैं उनकी लंबी आयू की कामना करता हूँ। उन्होंने अपना जीवन गरीबों के कल्यार के लिए, किसानों के कल्यार के लिए समर्पित किया। इदुरप्पा जी ने अभी पिछले हपते करनाट का एसेमली में जो भाशन दिया है। वो सारवजनी जीवन जीने वाले प्रतेग व्यक्ति के लिए प्रेरना है। सभनता की सुँचाई पर पहुँच कर भी किस तरह व्यहवार में विनम्नता बनी रहनी चाहिए। ये हम जैसे हर किसी को हमारी आने वाली पीडियों के लिए भी ये डुरप्पा जी का ये भाशन उनका जीन जीवन हमेशा हमेशा प्रेना देने वाला है। साथियों मेरी आप सबसे एक विनम्नती हैं। आप करेंगे? करेंगे? अगर आपके पास मोबाइल फोन है, तो मोबाइल फोन निकाल करके उसकी फ्लेश लाइट शुरू करिए और एडुरप्पा जी का सन्मान कीजे। एडुरप्पा जी के सन्मान में सब लोग हर एक के मोबाइल पर फ्लेश लाइट चलना चाहिए। एडुरप्पा जी के सम्मान में चलना चाहिए। 50-60 साल का सारवजनिक जीवन अपनी पूरी जवानी एक विचार के लिए खपा दी है। हर कोई अपने मोबाइल फोन का फ्लेश लाइट चालू करके आधनिये एडुरप्पा जी का सम्मान करे। शाबाज। साबाज। साब चाहिए।